Welcome everyone, मैं हूं प्रतीक्षा। गाइस, हम सभी लोगों के चाइल्डहुड का एक हिस्सा तो जरूर रहा होगा जिसका नाम Aladdin का चिराग था। कई लोगों ने इसके कार्टून्स देखे होंगे तो कई लोगों ने इसकी मूवीज जरूर देखी होगी। तो गाइस, मैं आज आप सभी लोगों के सामने Aladdin की एक लाइव एक्शन मूवी लेके आई हूँ जो कि दो हज़ार उन्नीस में रिलीज हुई थी। तो चलिए फिर बिना प्रतीक्षा कराए मैं आप सभी लोगों को उन पुरानी कैरेक्टर से मिलवाती हूँ जिन्हें हम सभी लोग Aladdin के नाम से जानते हैं, जहाँ हमें Aladdin, जैस्मीन, अबू, जिनी और उनका मैजिकल कारपेट भी देखने के लिए मिलेगा। मूवी की शुरुआत एक बोट से होती है जहां दो बच्चे अपने फादर से स्टोरी सुनते हैं और उन्हें कहते हैं कि आप हमें कहानियां गा के सुनाइए। जहां पे उनके फादर उन्हें कहानी बताना शुरू करते हैं कि कैसे एक अकरबा नाम का किंगडम हुआ करता था जहाँ पे Aladdin रहता था, लेकिन उसके बावजूद भी वो अपने से पहले लोगों का ख्याल करता था। एक दिन की बात है जहाँ पे एक लड़की दो भूखे बच्चों को देख के शॉप से कुछ दिला देती है, लेकिन उसके पास देने के लिए पैसे नहीं थे। तभी वहाँ पे शॉप का ओनर जोर जोर से चिल्ला के तमाशा खड़ा कर देता है और तभी यहाँ पे Aladdin पहुँच जाता है और उस लड़की को कहता है कि तुम बस मुझ पे बिलीव करो। ये दोनों वहाँ से निकलते हैं, लेकिन Aladdin ने अपने हाथ की सफाई से उस लड़की का ब्रेसलेट उस शॉप ओनर से वापस ले आया था। इसी कारण वो शॉप ओनर Aladdin और उस लड़की को पकड़ने के लिए बहुत सारे लोग उसके पीछे भेज देते हैं। यहाँ Aladdin और वो लड़की पूरे शहर के अंदर भाग रहे थे। कैसे तैसे करके ये दोनों बच निकल जाते हैं। जहाँ पे Aladdin इस लड़की को अपने घर लेके आता है। इस लड़की के कपड़े देख के Aladdin समझ जाता है कि ये काफी महंगे कपड़े हैं, जिससे Aladdin को पता चलता है कि ये लड़की महल से आई है। जरूर ये हो सकता है कि ये प्रिंसेस का काम किया करती हो। ये लड़की Aladdin की बातें सुन के इसकी हाँ में हाँ मिलाती है। वो लड़की जब पानी में देखती है तो वहाँ से उसे बड़ी बड़ी शिप्स आती हुई दिखाई देती है। इसी कारण वो उस जगह से जाने के लिए Aladdin को कहती है, लेकिन जाने से पहले वो Aladdin से अपना ब्रेसलेट वापस मांगती है, लेकिन Aladdin की पॉकेट में वो नहीं था क्योंकि वो अबू ने अपने पास में रख लिया था। लेकिन ये लड़की यहाँ Aladdin को चोर मान के वहाँ से चली जाती है। यहाँ Aladdin जब अपने घर पे पहुँचता है तो अबू को डांट लगाता है और कहता है कि जरूरी नहीं है कि हर सामान तुम चोरी किया करो। यहाँ सीन शिफ्ट होता है कैसल के अंदर, जहाँ प्रिंस यहाँ इस प्रिंसेस को देखने के लिए आया था और ये प्रिंसेस और कोई नहीं बल्कि वही लड़की थी जिसका नाम जैस्मिन था। जैस्मिन को ये प्रिंस कम अकल लगता है, इसी कारण वो उससे शादी करने में कोई खास इंटरेस्टेड नहीं थी। हम लोग देखते हैं कि यहाँ पे किंग अपना काम कर रहे थे, लेकिन तभी यहाँ पे जफर जो कि किंग का वजीर था वो आके किंग को बताते हैं कि हमें शीराबाद के ऊपर अटैक कर देना चाहिए ताकि वो सल्तनत भी हमारी हो जाए। तो यहाँ पे किंग कहते हैं कि शीराबाद के लोगों से हमें कोई तकलीफ नहीं है और हम उन लोगों पे कभी अटैक नहीं करेंगे। लेकिन जफर का मन बहुत खराब था, इसी कारण वो किंग को मैनिपुलेट करता है और उनसे बुलवाने की कोशिश करता है कि वो शीराबाद पे अटैक करवा दे। लेकिन तभी यहाँ पे प्रिंसेस जैस्मिन आ जाती है जो कि अपने फादर को कहती है कि आप मुझे ये सल्तनत क्यों नहीं सौंप देते। तो किंग यहाँ पे जैस्मिन को बस यही बताते हैं कि सालों सालों से यही होता आया है कि आदमी ही सल्तनत को चला सके और एक लड़की सल्तनत को कभी नहीं चला सकती है। ये बात सुन के जैस्मिन कहती है कि मैंने कई सालों से सल्तनत को संभालने की सारी तैयारी कर रखी है। सल्तनत को संभालने वाला वही हो सकता है जो कि उसके सारे दर्द समझ सके।
लेकिन किंग जैस्मीन की एक भी बात नहीं सुनते हैं और उसे डांट के वहाँ से भगा देते हैं। यहाँ जब वो अपने कमरे में पहुँचती है तो उसके साथ में काम करने वाली का नाम डालिया था। यही नाम जैस्मीन ने Aladdin को बताया था कि उसका नाम डालिया है। डालिया यहाँ पे जैस्मीन को कहती है कि आप कभी किसी से शादी करेंगी भी या नहीं करेंगी, या फिर आप उस चोर को दिल दे आई हैं। जहाँ हम देखते हैं कि रात के अंधेरे में Aladdin कैसल के सारे के सारे गार्ड्स को चकमा देके जैस्मीन के पास पहुंचने वाला था, लेकिन आखिरकार जब वो जैस्मीन के पास पहुंच जाता है तो उसे अभी भी वही लग रहा था कि ये असली प्रिंसेस नहीं है बल्कि प्रिंसेस का काम करने वाली लड़की है। जैस्मीन अभी भी इसी झूठ को चालू रखना चाहती थी। वो Aladdin से पूछती है कि तुम आखिर यहाँ तक कैसे पहुँच पाए। Aladdin कहता है कि गार्ड से बचने में कुछ तकलीफ तो हुई, लेकिन ये इतना भी मुश्किल नहीं था। जाने से पहले वो जैस्मीन को कहता है कि कल तुम मेरा इंतजार करना, मैं फिर से आऊंगा। लेकिन Aladdin उस कैसल से बाहर नहीं निकल पाता है। बाहर निकलने से पहले उसे जफर के सारे लोग पकड़ लेते हैं। जफर एक ऐसी केव के पीछे लगा हुआ था जिसके अंदर उसे एक जादुई चिराग मिलने वाला था, लेकिन वो जादुई चिराग लेने के लिए सिर्फ वही आदमी अंदर जा सकता है जिसका दिल साफ हो। Aladdin को देख के जफर ये समझ चुका था कि उस केव के अंदर जाने के लिए Aladdin बिल्कुल परफेक्ट है। जफर यहाँ Aladdin को बताता है कि पहले मैं भी एक चोर हुआ करता था, लेकिन मुझे पूरी की पूरी सल्तनत चाहिए थी, और रही बात जिस लड़की से तुम मिल के आ रहे हो वो प्रिंसेस है। तब Aladdin को पता चलता है कि वो लड़की तो जैस्मीन है, यानी कि प्रिंसेस, लेकिन उसने Aladdin से झूठ बोला। जफर कहता है कि मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ, मैं तुम्हें बहुत अमीर कर सकता हूँ, लेकिन इससे पहले तुम्हें मेरी मदद करनी पड़ेगी। जफर Aladdin को पूरी तरीके से समझा चुका था कि इस कैसल के अंदर उसे कैसे जाना है, बस ये ध्यान रखना है कि उसे किसी भी तरीके की ज्वेलरी को हाथ नहीं लगाना है, क्योंकि अगर वो किसी भी चीज को हाथ लगाएगा तो Aladdin इस जगह से बाहर नहीं निकल पाएगा। वहाँ की चीजें Aladdin को डिस्ट्रैक्ट कर सकती है, लेकिन Aladdin को बस चिराग वापस लेके आना है। Aladdin अब उस केव के अंदर चला तो जाता है, लेकिन वहाँ की ज्वेलरी Aladdin और अबू को बहुत ज्यादा डिस्ट्रैक्ट करती है। Aladdin आखिरकार चिराग तक पहुँच जाता है, लेकिन अबू के हाथ में एक रूबी लग जाती है और अबू उसे छू ही लेता है, जिसके बाद में देखते ही देखते यहाँ गर्म लावा आने लगता है और उस पूरी केव को बर्बाद करने लगता है। लेकिन Aladdin ने इस केव में पहुंचने से पहले एक जादुई कालीन की भी जान बचाई थी, क्योंकि वो कालीन एक पत्थर के नीचे दबा हुआ था। Aladdin की जान जब खतरे में थी तब यही कालीन Aladdin की जान बचाता है। जफर ऊपर खड़ा होकर Aladdin को कहता है कि मुझे चिराग दो तो मैं तुम्हें ऊपर बचा लूंगा, लेकिन जफर ऐसा करता नहीं है। वो ये चिराग लेके Aladdin के हाथ पे जोर से पैर रखता है, जिससे Aladdin गिर जाता है, लेकिन अबू जफर के ऊपर अटैक कर देता है और इस अटैक के बाद में जफर वहाँ से चला जाता है। यहाँ बाहर आने के बाद पता चलता है कि जफर के पास तो वो चिराग है ही नहीं, अब उन्हें वो चिराग जफर से चुरा लिया था। अब जब Aladdin जैसे उस चिराग को हाथ लगाता है तो उसमें से जिन निकल के आता है और वो जिन Aladdin को बहुत समझाने की कोशिश करता है कि मैं एक जादुई जिन हूँ जो कि तुम्हारी कोई भी विश पूरी कर सकता है। लेकिन Aladdin ने आज से पहले ये चीजें केवल कहानियों में सुनी थी, इसी कारण उसे उस जिन पे बिलीव ही नहीं होता है। यहाँ जिन सोचता है कि आज तक ऐसा कोई भी इंसान नहीं आया जिसने विशेष को मांगने से पहले इतना सोचा हो। आखिर Aladdin अपनी पहली विश मांग लेता है, जो कि था कि इस केव में से ये लोग बाहर निकल आए। जिन इन सभी को बाहर ले आता है और उसके बाद में ये जिन Aladdin को समझाने लगता है कि कैसे तुम्हें आगे की विशेष मांगनी पड़ेगी।
लेकिन Aladdin एक अच्छा लड़का था, इसी कारण वो पहले जिन से पूछता है कि तुम्हारी ख्वाहिश क्या है, तुम क्या चाहते हो। तो जिन कहता है कि आज तक मुझसे ये सवाल किसी ने नहीं पूछा, लेकिन मैं बस आजाद होना चाहता हूँ क्योंकि मैं काफी सालों से इसी चिराग के अंदर हूँ। Aladdin चाहता है कि वो भी एक किंग बन जाए ताकि वो जैस्मीन से शादी कर सके। और अब देखते ही देखते ये जिन Aladdin को पूरी तरीके से एक प्रिंस बना देता है और कहता है कि अगर हम जैस्मीन के पास गए तो तुम्हारे पीछे बहुत बड़ा काफिला भी होना चाहिए। जहाँ जिन ने Aladdin के लिए बहुत सारी चीजें अरेंज कर दी थी। ये सभी लोग अब कैसल के अंदर पहुँचते हैं, लेकिन Aladdin को एक प्रिंस के जैसा बिहेव करना तो आता ही नहीं था, इसी कारण वो कुछ भी गलत सलत बोलता जा रहा था, जिसमें से कुछ बातें किसी को भी पसंद नहीं आती है और जैस्मीन वहाँ से चली जाती है। तब वहाँ पे किंग Aladdin को कहते हैं कि आप लोग आज रात की पार्टी में जरूर आइएगा। इधर Aladdin जिन को कहता है कि मुझसे ये सारी चीजें नहीं हो रही है, मैं सब कुछ जाके सच सच बता देता हूँ। तो जिन कहता है कि Aladdin तुम्हें अभी ऐसा नहीं करना चाहिए। जफर को ये समझ में नहीं आ रहा था कि एकदम से कोई नया किंगडम कैसे बन सकता है जहाँ पे अली नाम का राजा भी हो। इसी कारण वो Aladdin के पास पहुंचता है और उसे ऑलमोस्ट हिप्नोटाइज करने ही वाला था कि वहाँ पे जिनी पहुंच जाता है और Aladdin को बचा लेता है। जिसके बाद में अब रात का जश्न शुरू हो चुका था। अब सभी लोग यहाँ डांस करने लगते हैं। जिन के जादू से अब Aladdin भी बहुत अच्छा डांस करता है जैस्मिन के साथ में, लेकिन जैस्मिन फिर भी इस जगह से चली जाती है। Aladdin को लगता है कि अब आखिर कैसे वो जैस्मिन का दिल जीत पाएगा। तब जिन कहता है कि जब तक तुम उससे बात ही नहीं करोगे तो कैसे काम आगे बढ़ेगा। अब जिन पहुंचता है जैस्मिन के पास में, जहां उसे पहले डालिया मिलती है, जहां जिन अपने साथ में डालिया को ले जाता है कि तभी यहाँ पे पीछे पीछे Aladdin भी आता है, जहां जैस्मिन उसे देख के कहती है कि प्रिंस अली आप यहाँ पे क्या कर रहे हैं। और इसी के साथ जैस्मिन अली से पूछती है कि आप जहाँ से आए हैं मुझे ऐसी कोई भी जगह मैप में नहीं दिख रही है। तभी यहाँ पे Aladdin जिन से मदद मांगता है और मैप के अंदर जहाँ से वो आया है वही जगह दिखा देता है। अब वो जैस्मिन को इम्प्रेस करने के लिए वही जादुई कालीन को भी बुला लेता है। ये दोनों बैठ के उस पूरे किंगडम की सैर करते हैं, जहाँ देखते ही देखते जैस्मिन भी अब इस नए अली को पसंद करने लगती है। लेकिन Aladdin का तरीका अभी भी बदला नहीं था और ये चीजें देख के जैस्मिन पहचान जाती है कि तुम तो Aladdin हो। तो Aladdin यहाँ पे झूठ कहता है और बोलता है कि नहीं, मैं एक प्रिंस ही हूँ, लेकिन मैं आम आदमी बन के तुम्हारे किंगडम में पहुँचा था। जैस्मिन इन बातों को सच मान लेती है, लेकिन जफर का जो बर्ड था इएगो, वो ये सारी चीजें देख रहा था कि कैसे Aladdin के पास में जादुई चीजें हैं। वो ये सारी बातें जाके जफर को बताता है और अब जफर यहाँ पे Aladdin को पकड़ लेता है। वो Aladdin को कहता है कि मैं तुम्हें पहचान चुका हूँ, तुम कोई प्रिंस अली नहीं हो, बल्कि तुम तो वही चोर मक्कार हो। अगर तुम्हारे पास में वो चिराग है तो मुझे दे दो, मैं तुम्हें यहाँ से नीचे गिराऊंगा। अगर तुम यहाँ से बच गए इसका मतलब साफ है कि तुम्हारे पास वो चिराग है, और नहीं बचे तो कोई बात नहीं, मुझे तुम्हारे मरने पे कोई दुख नहीं होगा। जिसके बाद में वो Aladdin को चेयर से बांध के ही पानी में फेंक देता है। लेकिन तब तक ये सारी चीजें अबू देख चुका था। Aladdin पानी में गिरने के कारण बिल्कुल बेहोश हो जाता है। अबू यहाँ पे चिराग को नीचे भी फेंकता है। बाय चांस Aladdin से बस वो चिराग टच हो जाता है कि तभी यहाँ पे जिन बाहर निकल आता है और वो Aladdin की बहुत बुरी हालत देखता है। जहाँ जिन Aladdin को कहता है कि मुझसे अपनी दूसरी ख्वाहिश मांगो कि मैं तुम्हें बचा लूं।
लेकिन तब तक Aladdin बेहोश हो चुका था। लेकिन जिन अब खुद के हिसाब से ही उसकी दूसरी ख्वाहिश को पूरी कर देता है और Aladdin को बाहर ले आता है। यहाँ जफर किंग को कहता है कि प्रिंस अली गायब है और वो आपके किंगडम के ऊपर अटैक करने वाले हैं। लेकिन तभी यहाँ पे पहुंच जाती है जैस्मीन प्रिंस अली के साथ में और वो किंग को बताते हैं कि जफर ने झूठ बोला है और उसे पानी में भी फेंकने की कोशिश की है। किंग यहाँ पे कुछ कह पाते उससे पहले ही जफर ने उन्हें हिप्नोटाइज कर दिया, जिसके बाद में किंग भी अब Aladdin को बहुत बुरा भला कहने लगे कि तुम यहाँ से चले जाओ। ये सारी चीजें Aladdin को समझ में आ चुकी थी कि जफर उन्हें हिप्नोटाइज कर रहा है, इसी कारण Aladdin जफर की छड़ी तोड़ देता है। किंग जब होश में आते हैं तो जफर को अरेस्ट करवा लेते हैं। अब यहाँ पे जिन Aladdin से कहता है कि तुम्हारे पास अब आखिरी एक विश है, तो मांगो, तुम्हें क्या मांगना है। Aladdin जब जिन से मिला था तो उसने जिन को कहा था कि मैं तुम्हें आजाद करने के लिए ही अपनी तीसरी विश मांगूंगा। लेकिन अब Aladdin पलट जाता है और कहता है कि मैं प्रिंस बन के बहुत खुश हूँ, ये सारी चीजें जैस्मिन को भी पसंद है। अगर मैंने सब कुछ सच बता दिया कि मैं एक चोर हूँ तो जैस्मिन की शादी मुझसे कभी नहीं हो पाएगी। ये बात सुन के जिन को बहुत बुरा लगता है। वो सोचता था कि Aladdin एक अच्छा इंसान है और इसी कारण वो वापस से चिराग के अंदर चला जाता है। यहाँ इयागो ने जफर को छुड़वा लिया था। वहाँ Aladdin भी नाराज होकर अपने घर की तरफ जाने लगता है कि तभी यहाँ फिर जफर आके Aladdin से उस चिराग को ले लेता है। जहाँ अब जफर कैसल के अंदर जाके जिन को बाहर निकालता है और अपनी सबसे पहली ख्वाहिश मांगता है कि मुझे इस सल्तनत का राजा बना दिया जाए। जिनको उसकी विश पूरी करनी पड़ती है और अब इस किंगडम का नया किंग बन चुका था जफर। जहाँ वो जैस्मीन और उसके फादर साथ ही डालिया सभी को अरेस्ट करवा लेता है। लेकिन तब जैस्मीन यहाँ पे अपने सबसे पुराने गार्ड जिसका नाम हकीम था उन्हें कहती है कि तुम हमारे साथ ऐसा नहीं कर सकते हो, तुम्हारे फादर और उनके फादर हमारे साथ में काफी सालों से थे और अब तुम्हें चुनना पड़ेगा कि तुम अब काम जफर के लिए करोगे या हमारे लिए करोगे। तुम अपनी आंखों के सामने ऐसे गद्दार इंसान को कैसे किंग बनने दे सकते हो। देखते ही देखते ये इस पूरे किंगडम को बर्बाद कर देंगे। जिसके बाद में हकीम जो कि सबसे पुराना वफादार था वो अपने सारे गार्ड्स को हटवा लेता है। लेकिन तब जफर को और ज्यादा गुस्सा आ जाता है और वो कहता है कि कोई बात नहीं, अगर तुम ऐसे नहीं मानोगे तो मेरे पास और भी विशेज हैं। तब वो जिन को बुलाता है और जिन से अपनी दूसरी ख्वाहिश मांगता है कि मुझे इस दुनिया का सबसे ताकतवर जादूगर बना दो। अब जब यहाँ पे Aladdin इस चिराग को चुराने के लिए पहुंचता है ताकि वो जफर से मुकाबला कर सके तो जफर यहाँ पे Aladdin को बहुत दूर भेज देता है, एक ऐसी जगह जहाँ से वो वापस ही ना आ सके। अब जफर यहाँ पे किंग और जैस्मीन दोनों को बहुत परेशान करता है। जहाँ दूसरी तरफ Aladdin और अब्बू ऐसी बर्फ से बने हुई जगह पे पहुंच जाते हैं जहाँ से वो वापस ही नहीं लौट पाते हैं। लेकिन तभी वो जादुई कालीन इनके पास पहुंच जाता है जो कि इन्हें लेके फिर से कैसल की तरफ आता है। यहाँ जफर जैस्मीन को फोर्स करता है उससे शादी करने के लिए, लेकिन जैस्मीन यहाँ जफर से शादी करने के बजाय उसके पास रखा चिराग चुरा लेती है और वहीं से कूद जाती है। लेकिन वो कूदती इसलिए है क्योंकि उसे दूर से आते हुए Aladdin और वो जादुई कालीन दिख जाता है। जफर यहाँ पे अपनी जादुई ताकतों से येगो को एक बहुत बड़े बर्ड में बदल देता है। येगो अब इसी जादुई कालीन का बहुत दूर तक पीछा करता है, लेकिन देखते ही देखते उस चिराग को फिर से अबू चुरा लेता है।
अबू के उस चिराग को चुराने के कारण यागो वापस पहले जैसे हो जाता है। यहीं किंग पहुंचता है जफर के पास में और उसके हाथ से उसकी जादू स्टिक नीचे फेंक देता है ताकि जफर जादू ना कर पाए। लेकिन इस बात से जफर को और ज्यादा गुस्सा आ जाता है और उसके हाथ में फिर से अपनी स्टिक आ जाती है। यहाँ पे यागो भी अब उस चिराग को चुरा चुका था और वो जफर के पास में सभी को ले आता है। जफर देखते ही देखते सभी के ऊपर अपना जादू कर देता है और आखिर में अपनी तीसरी विश भी मांगने ही वाला था। लेकिन Aladdin तो बहुत इंटेलिजेंट था, इसी कारण वो जफर को बोलता है कि तुम चाहे कितने भी ताकतवर बन जाओ लेकिन इस दुनिया में सबसे ताकतवर तो जिन ही है, क्योंकि वो ही तुम्हें इन विशेस को पूरा करने दे रहा है। और इन बातों के अंदर जफर आ भी जाता है। उसे लगता है कि जिन सबसे ज्यादा ताकतवर है तो अब उसे ही जिन बन जाना चाहिए। जिसके बाद में अब जिन से वो अपनी तीसरी विश मांग लेता है कि उसे अब सबसे ज्यादा ताकतवर जिन बना दिया जाए। जिन यहाँ पे हंसता है और बोलता है कि तुमने तो अपनी विश मांगने में बहुत बड़ी गलती कर दी। जफर यहाँ पे जैसे ही किंग बनता है तो उसे लगता है कि उसके पास में बहुत सारी पावर्स आ चुकी है, लेकिन जिन का तो एक रूल होता है कि अगर उसका कोई ओनर नहीं हुआ तो वो कोई भी पावर्स को यूज नहीं कर पाएगा और इसी के साथ हमेशा हमेशा के लिए चिराग में बंद भी हो जाएगा। यहाँ जफर एक जिन बन के उसी चिराग में बंद हो जाता है जिसे असली जिनी बहुत दूर फेंक देता है ताकि वो वहाँ से कभी नहीं निकल पाए। किंग यहाँ पे Aladdin से माफी मांगते हैं, जिसके बाद में Aladdin किंग से माफी मांगता है कि मैंने आप लोगों से झूठ बोला। और अब Aladdin के पास में अपनी आखिरी विश थी जो कि वो अब जिन से मांगने वाला है। वो जिन से मांगता है कि जिन हमेशा हमेशा के लिए आजाद हो जाए। जिनको तो बिलीव ही नहीं होता है कि आखिर किसी ने उसके लिए कोई विश मांगी है और जिन अब हमेशा हमेशा के लिए आजाद हो चुका था। जिसके बाद में अब किंग जैस्मीन को इस सल्तनत को संभालने का मौका दे देते हैं और कहते हैं कि इस किंगडम को तुमसे अच्छा कोई नहीं संभाल सकता है। वो साथ ही साथ जैस्मीन को ये भी कहते हैं कि तुम रूल्स को बदल भी सकती हो। जहां Aladdin अब इस जगह को छोड़ के जाने वाला था कि तभी जैस्मीन उसे पीछे से रोक लेती है, जिसके बाद में वो Aladdin से शादी कर लेती है। यहाँ जिन भी अब डालिया से शादी कर चुका था। सभी यहाँ पे बहुत खुश थे, यानी कि जो कहानी सुना रहा था वो जिन ही था जो कि डालिया के साथ में अपने बच्चों को Aladdin के बारे में बता रहा था। और इसी के साथ गाइस ये मूवी यहीं पे खत्म हो जाती है। तो आप सभी लोगों को ये मूवी कैसी लगी है मुझे जरूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगली मूवी में, तब तक के लिए टाटा।